अजय जी, जो सवाल ये कहा जाता है दिल्ली में अरविंद केजरीवाल अनक्राउंड किंग है, बट हकीकत यह है कि जो पांच चुनाव दिल्ली में हुए हैं उसमें से तीन चुनाव BJP जीती है और दो चुनाव अरविंद केजरीवाल जीते हैं। दो लोकसभा के चुनाव सातों के सातों सीटें BJP ने जीती हैं। MCD के चुनाव 2017 में हुए पंजाब चुनाव के बाद, वो भी भारी बहुमत के साथ BJP ने जीता है। और विधानसभा के दो चुनाव में जरूर AAM AADMI PARTY ने भारतीय जनता पार्टी को बहुत करारी शिकस्त दी है, 2014 में भी और दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार पंद्रह में भी और 2020 में भी। तो इस लिहाज से अगर आप देखें तो अगर MCD के इस चुनाव में क्या वाकई में अरविंद केजरीवाल की प्रतिष्ठा दांव पर है?
जी आशुतोष जी, आपने जो शुरुआत में ही ये बताया जिस तरीके से BJP BJP जो इतना बड़ा संगठन है वो नरेंद्र मोदी के चेहरे से आज चल रहा है और उन्हीं के ही उन्हीं के ही पर्सनालिटी से चल रहा है। उसी तरीके से अगर उसके बनाम AAM AADMI PARTY को देखें, जो छोटा संगठन है मगर वो अरविंद केजरीवाल के चेहरे की वजह से ही चल रहा है। और वो और और इनका जो अरविंद केजरीवाल की अपील, चाहे वो दिल्ली में हो, चाहे पंजाब में हो, चाहे वो गुजरात में हो, अरविंद केजरीवाल की वजह से ही चलेगा। और जिस तरीके से MCD का चुनाव AAM AADMI PARTY के लिए आज से एक साल पहले जितना इम्पोर्टेंट लग रहा था उनके लिए, और उसी समय इतना वो ऑलरेडी कैंपेन शुरू कर चुके थे छह महीने पहले, और उसके बाद तीन तीन कॉरपोरेशंस को मिलाकर एक उस समय वो यूनिफिकेशन का एक वो वो एक्ट लाया सर सेंटर ने, और फिर उसके बाद वो चुनाव पोस्टपोन हो गए। लेकिन इस बार आपने एकदम सही पॉइंट आउट किया कि किस तरीके से BJP ने ध्यान भट MCD का जो ध्यान भटकाने के लिए वो गुजरात और और MCD के चुनाव ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली रखे। और मेरे हिसाब से अगर AAM AADMI PARTY MCD के चुनाव को किसी भी हल्के में लेती है तो वो उनके राजनीतिक करियर में, उस पार्टी के जो राजनीतिक जो कोर्स है उसमें एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल ब्लंडर होगा। क्योंकि आप देखिए, जब से AAM AADMI PARTY शुरू हुई है तो AAM AADMI PARTY के जो का जो आकर्षण है वो सर्विस डिलीवरी को लेकर है। और कोई भी दिल्ली में रहने वाला आदमी ये जानता है कि MCD और कॉरपोरेशन के जितने भी बॉडीज है वहां पर आम आदमी को डेली के डेली के लेवल पे बहुत सारे काम पड़ते हैं, वहीं पर सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार है। MCD, आप चाहे एनडीएमसी के तो इलेक्शंस होते नहीं है, लेकिन बाकी के वहां पर सारा जो जितनी भी छोटे से छोटे लेवल तक के से लेकर बड़े लेवल तक MCD में हर तरफ भ्रष्टाचार है। और अगर AAM AADMI PARTY आज भी भ्रष्टाचार के मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहती है तो उनके लिए MCD का चुनाव भी उसी तरीके से इंपॉर्टेंट होना चाहिए, और उनके दिल्ली में अपना पैंट जमाने के लिए MCD का चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके जब ये कोर्ट का जजमेंट आ गया है कि एलजी।
को पावर ज्यादा है दिल्ली गवर्नमेंट से, तो जब तक उनके हाथ में MCD नहीं आएगा तो वो जो अगर सोच रहे हैं कि वो गुजरात जाएं या पंजाब जाए या उत्तर प्रदेश जाए, अगर ये MCD का चुनाव हारते हैं तो उनके राजनीतिक कोर्स ऑफ एक्शन में काफी ज्यादा एक उनको खामियाजा मेरे हिसाब से आगे भुगतना होगा। तो आ,
पर अजय, अजय जो बात आपने कही है कि अगर आप इस पूरे MCD के चुनाव को अगर आप बहुत ध्यान से देखें, वैसे तो बहुत छोटा सा चुनाव है राष्ट्रीय स्तर के ऊपर, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जिस तरीके से MCD के चुनाव अनाउंस होने वाले थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली थी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर दिल्ली में, और अचानक प्रेस कॉन्फ्रेंस टाल दी गई और फिर वो छह महीने तक के लिए टल, टली रही। उसका कोई बहुत सब्सटेंशियल कारण नहीं दिया गया, लेकिन अंत में क्या हुआ कि जो तीन MCD थी उसको जोड़ के एक कर दिया गया और उसके साथ साथ जो दो सौ बहत्तर सीटें थी उसको दो पचास कर दिया गया और ठीक गुजरात के बीच में ला दिया गया। तो क्या ये एक कोशिश है AAM AADMI PARTY को उनके ही घर में शिकस्त देने की BJP की तरफ से?
जी बिल्कुल, इसमें तो मतलब कोई दो राय है नहीं। लगातार ये BJP ने ऐसा पहली बार नहीं किया कि जहां पर उनको लग रहा है कि एक विपक्ष एक अलग तरीके से, जैसा कि आप, आप BJP के पास कांग्रेस के जो का जो आर्टिकुलेशन है या पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है उसका जवाब जवाब BJP के पास है, उनके पास वो भाषा भी है जिसमें वो कांग्रेस को परास्त कर पाए। लेकिन arvindkejriwal का जिस तरीके से हमने इवोल्यूशन देखा, वो लगातार एक इमेजिनेटिव क्रिएटिव लैंग्वेज में BJP से डिबेट करते आए हैं। उसके, उसके प्रोज भी हो सकते हैं, उसके कॉन्स भी हो सकते हैं, लेकिन वो BJP को आमने सा, सामने खड़ा करके उसको एक नॉन, एक अलग नई ऊर्जा के साथ एक नए विपक्ष की तरीके से उभरना चाहती है, और उसमें BJP को कहीं ना कहीं एक डिस्कम्फर्ट है। लगातार जब मैं BJP के इंसाइडर्स के से जब बात करता हूं तो उनको AAM AADMI PARTY को किस तरीके से शिकस्त देना, अभी तक BJP के पास AAM AADMI PARTY को परास्त करने के लिए कोई भाषा नहीं। इसीलिए आपने देखा कि जब वो पिछले छह महीने में AAM AADMI PARTY पर हर तरीके के अटैक किए गए, चाहे वो सत्येंद्र जैन का अरेस्ट हो, मनीष सिसोदिया के घर पे रेड हो, चाहे वो वहां पर गोपाल इटालिया को वहां पर, तो हर तरीके से AAM AADMI PARTY को एक भ्रष्ट ताकत की तरीके से उनके वो उनको ये किया गया। MCD के चुनाव में आज BJP के जो BJP का जो सॉन्ग आया है, जो गाना आया है, उसमें भी AAM AADMI PARTY भ्रष्ट हो गई है, यही उनका नारा है। लेकिन यही देखना होगा कि AAM AADMI PARTY खुद इस, इस BJP की कैंपेन को किस तरीके से परास्त करती है। पिछले, पिछले दो महीने से मैं AAM AADMI PARTY का सोशल मीडिया और कैंपेन फॉलो कर रहा हूं। MCD और उनके जो मूल मुद्दे थे कि हम स्कूल और एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर को हमने यहाँ पर बदल दिया है और उसको लेकर वो प्रचार करते थे, वो, वो ये प्रचार उनका गुजरात में तो चल रहा है ये प्रचार, लेकिन पिछले छह महीनों में AAM AADMI PARTY ने क्या नए काम किए इन सेक्टर्स में, दिल्ली में आज मुझे भी नहीं मालूम है और ज्यादातर लोगों को नहीं मालूम है। एक तरीके से दिल्ली को छोड़ दिया है, एक तरीके से कॉम्प्लेसेंसी आ गई है कि हम तो दिल्ली में जीत ही जाएंगे, क्योंकि उनका वहां पर संगठन भी है। जहां संगठन नहीं है वहां arvindkejriwal जा रहे हैं, लेकिन ये ये एक डबल एज सोर्ड जो होता है कि हो सकता है वहां जाए और यहाँ हार जाए और उधर भी दोनों ही जगह हार का सामना करना पड़ जाए, तो ऐसा हो सकता है। सब ज्यादातर जो राजनीतिक विशेषज्ञ हैं वो कह रहे हैं कि गुजरात में AAM AADMI PARTY हो सकता है अच्छा वोट लाए, कुछ सीटें लेकर आ जाए, लेकिन वहां जीतना उनका तय नहीं है। जहां जीतने का चांस है वहां वहां उसको वो इग्नोर कर रहे हैं। और हमें ये भूलना नहीं चाहिए, शिवसेना जैसी जो पार्टी है इतने सालों से ताकतवर बनकर इसलिए रही है क्योंकि वो बॉम्बे के बीएमसी के जो चुनाव में ज्यादातर सीटें जीत, जीतती है, उनके पैंट है। और AAM AADMI PARTY को भी उसी तरीके से अगर देखें, वो एक सिटी सिटी स्टेट की एक पार्टी थी जो कि अब पंजाब जीत गई है, लेकिन है वो एक तरीके से दिल्ली की ही पार्टी। पंजाब में और गुजरात में भी जो उनका प्रदर्शन रहेगा और पंजाब में भी जो रहा है वो दिल्ली मॉडल पर हुआ। और दिल्ली मॉडल में क्या पिछले छह महीने में हुआ, स्कूल सेक्टर में, हेल्थ सेक्टर में या सर्विस डिलीवरी सेक्टर में, हमें ये नहीं मालूम है। वो बस BJP के साथ ल, लगातार आर्ग्यूमेंट मोड में रहे हैं, लेकिन अपना जो गवर्नेंस पॉजिटिव साइड है वो दिखाने में नासफल रहे, असफल रहे हैं मेरे हिसाब।
बिल्कुल।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।